नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपना यूट्यूब चैनल Analysis Classes में। देखिए दोस्तों, B B M K semester four और फाइव का रिड्यूस सिलेबस जारी कर दिया गया है। तो चलिए देखते हैं कौन से टॉपिक को हटाया गया है। तो आप देख सकते हैं ये कोर पेपर आपका है नाइन चार सौ नौ, यानी कि कोड नंबर ये है आपका पेपर का जो कोर पेपर नाइन का बताता है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पार्ट थर्ड। तो चलिए देखते हैं आपको कौन कौन सा टॉपिक है पढ़ना है, जिनमें से पहला आपका यूनिट वन में पढ़ना आपको देख सकते हैं nitrogen containing functional group, unit one में आपको पढ़ना है। दूसरा है आपका, एक मिनट, दूसरा यूनिट आपका है देख सकते हैं पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन, यूनिट टू आपको पढ़ना है। यूनिट थ्री में आपको पढ़ना है हिट्रो हिट्रोसाइक्लिक कंपाउंड के बारे में पढ़ना है, जिससे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं टॉपिक दिया हुआ है। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। तो, तो आपको यहाँ पे यूनिट कोर पेपर नाइन का आपका मात्र तीन यूनिट पढ़ना है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। पहला यूनिट है नाइट्रोजन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप, और दूसरा आपका यूनिट टू है पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन्स, और तीसरा आपका है हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड। आपको यहाँ पे तीन यूनिट पढ़ना है, जैसे कि ये सभी टॉपिक है देख सकते हैं। और आगे आपका core paper ten semester four course honours in chemistry, core paper chemistry और कोर पेपर जो आपका कोड नंबर चार सौ दस है, जो आपका कोर पेपर टेन का कोड है, जिसमें आपको पढ़ना है फिजिकल केमिस्ट्री भाग फोर पढ़ना है आपको। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से टॉपिक को पढ़ना है और कौन कौन से टॉपिक को हटाया गया है। तो आपका यूनिट वन, यूनिट वन में आपको पढ़ना है कंडक्टेंस, इसका थ्योरी है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कंडक्टिविटी, मोलर कंडक्टिविटी, ये सब सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट आपका टॉपिक है यूनिट टू। यूनिट टू में आपको पढ़ना है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के बारे में, आपको पढ़ना है chemical cell, reversible and irreversible cell with example के बारे में, electromotive force of a cell and its measurement. तो इन सब चीज़ों के बारे में आपको पढ़ना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आपको यहाँ से कोर पेपर टेन का आपका मात्र दो यूनिट ही पढ़ना है कंडक्शंस के बारे में, यूनिट वन, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका फिजिकल केमिस्ट्री है कोर पेपर टेन का, फिजिकल केमिस्ट्री भाग फोर। तो आपको मात्र यहाँ पे दो ही यूनिट पढ़ना है, ये बुक का रेफरेंस दिया हुआ है। और आपका है core paper ten, core paper ten का जो केमिस्ट्री लैब में जो आपका प्रैक्टिकल होता है उसके बारे में दिया हुआ है। तो इसको आपको भी इंटरनल के लिए इसको भी आपको नहीं देखना है। आ, आगे आपका कोर पेपर एट बाकी रह गया, तो चलिए देखते हैं। और अगर किसी केमिस्ट्री का जी पेपर हो, यानी कि जनरल या ये कह सकते हैं जेनरिक इलेक्टिव, सभी के लिए होता है, जनरल हो या जेनरिक, तो उसके लिए भी पेपर निर्धारित कर दिया गया। रिड्यूस सिलेबस देख सकते हैं सेमेस्टर फोर। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना है। देख सकते हैं आपको एक ही यूनिट पढ़ना है chemistry of S and P block element and states of matter and chemical kinetics. आपको सेक्शन ए यूनिट वन पढ़ना एस और पी ब्लॉक एलिमेंट, ठीक है। तो ये रहा आपका जेनरिक का syllabus chemistry honours chemistry paper का है जनरल पेपर के लिए। और आपका सेक्शन बी यूनिट टू पढ़ना है काइनेटिक थ्योरी ऑफ ग्लासेस, और यूनिट थ्री यूनिट फोर आपको पढ़ना है केमिकल काइनेटिक्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूनिट वन टू और फोर को ही पढ़ना है अगर आपका जेनरिक इलेक्टिव है तो। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, आपको chemistry of S and P block element, state of matter and chemical kinetic है। और सेक्शन ए में unit one S and P block element, और आपका है दूसरा है section B kinetic theory of gases, और तीसरा आपका यूनिट फोर केमिकल काइनेटिक्स। तो आपको ये सब पढ़ना है। यहाँ पे बुक रेफरेंस किया गया है कि आप कौन सा बुक ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। अगर केमिस्ट्री जी अदर डिपार्टमेंट ये दूसरे के लिए है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपका लिखा हुआ है रिड्यूस सिलेबस सेमेस्टर फोर, ठीक है। शायद कोर पेपर आपका एट का रिड्यूस सिलेबस जारी नहीं किया गया है, क्योंकि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कोर पेपर नाइन का है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पार्ट थर्ड, ठीक है। और कोर एट का भाग अभी तक तो नहीं मिला है, कोर पेपर एट। यहाँ पे कोर पेपर टेन का है फिजिकल केमिस्ट्री फोर, ठीक है, भाग फोर। और आपका यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे दिया हुआ है केमिस्ट्री लैब प्रैक्टिकल के लिए है, तीनों पेपर का दिया हुआ है चार सौ आठ कोड नंबर, चार सौ नौ और चार सौ दस, यानी कि आठ नौ और टेन तीनों पेपर का दिया हुआ है। लेकिन आपका कोर पेपर एट का अभी तक सिलेबस शायद नहीं देख पा रहे हैं। अगर group A, group B, group C ये तो है आपके लिए लैब के लिए है, प्रैक्टिकल के लिए है। ऑनर्स पेपर शायद अभी आप लोग का कोर पेपर एट का रिड्यूस सिलेबस नहीं जारी किया गया, जैसे कि हम देख पा रहे हैं। तो thank you guys, जैसे ही जारी होगा इस चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। Thank you, धन्यवाद।